तो दोस्तों आज हम पुनः उपस्थित हैं एक और नए क्राफ्ट के साथ। आज के इस video k madhym se रंगीन पेपर से कुछ इस प्रकार का Flower बनाना सीखेंगे, जिसको बनाना काफ़ी सिंपल है। तो video को देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे youtube channel manikant manik में। आप इस पूरे video में बने रहिए। इसको बनाने के लिए हम कोई भी कलर का पेपर ले लेंगे। जैसे अभी हम एक रेड या पिंक कलर का पेपर रखें, इसके साथ ही हम ग्रीन कलर का पेपर रखे हैं। रेड कलर का हम Flower बनाना चाह रहे हैं, ग्रीन कलर का हम उसका पत्ती बनाएंगे। सबसे पहले ये दोनों पेज को हम एक ही बार हम क्या करते हैं, ऐसे करके लेते हैं और एक ही बार में हम ऐसे फोल्ड कर देते हैं, हाफ फोल्ड। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको कट करके हटा देंगे। तो ये आप देख रहे हैं, इसको हम अलग कर दिए हैं यहाँ से। तो ये हमारा दो पार्ट हो गया है। इसके बाद हम क्या करते हैं, एक पेज हम ग्रीन का साइड कर देते हैं और ये जो हमारा रेड का है, दो पीस है, इसको हम इस प्रकार से हम फोल्ड करना चालू करेंगे। यहाँ से इसको हम साइड करते हैं ताकि अच्छे से दिखे। यहाँ से ऐसे हम फोल्ड करेंगे राउंड। यहाँ पर आप फेविकॉल लगा भी सकते हैं या नहीं भी लगा सकते हैं। यदि फेविकॉल लगा के चल करेंगे तो यहाँ पे आपको फेविकॉल लगा के न्यू पेपर ऐड करना होगा। यदि फेविकॉल नहीं लगाना चाह रहे हैं तो डायरेक्ट आप क्या करें कि यहाँ से इतना दूरी छोड़ के यहीं पे आप क्या करेंगे, पेपर को ऐसे सेट कर देंगे और फिर से आप इसको मोड़ना चालू कर देंगे। ये आपका यहाँ तक आ गया। इसके बाद हमारे पास क्या है, ग्रीन कलर का पेपर है जिसको हम पत्ती बनाना चाह रहे हैं। तो इसको भी हम क्या करते हैं, थोड़ा सा पेपर यहाँ छोड़ देते हैं और उसके बाद हम फोल्ड करना चालू कर देते हैं। अब हम इस पेज को क्या करते हैं, हाफ से इधर हल्का सा ऐसे करके फोल्ड कर लेते हैं और हाफ इधर राउंड ही रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा हम लाइन ड्राइंग करते हैं। तो लाइन ड्राइंग करने के लिए हम स्केच से हम लाइन ड्राइंग कर लेते हैं और उसको हमको कट करना है। तो हाफ पे हम क्या करते हैं, एक लाइन हम ऐसे ड्रॉ करते हैं और यहाँ से सिंपल वे में ऐसे करके ऐसे ड्रॉ कर देते हैं। इसको हम अच्छे से कटिंग करेंगे, है ना। और ये जो हमारा पार्ट है, इस पार्ट को हम कट करके हटा देंगे। तो इसको कट करने के लिए आप कैंची से भी कट कर सकते हैं, चूँकि इसका मोटाई थोड़ा ज़्यादा हो गया है इसलिए हम इसमें यहाँ पे यूज करेंगे स्क्रैपर का। तो स्क्रैपर का आराम से हम क्या करते हैं, धीरे धीरे करके इसको कट करके हटा देते हैं। तो स्क्रैपर से कट करने के लिए इसके नीचे एक मोटा सा कूट रखेंगे, उसके बाद आराम आराम से इस प्रकार से हम कट करते चलेंगे तो अच्छे से ये कट जाए। तो ये आप देख सकते हैं, इसको हम कट कर चुके हैं। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि ये पूरा नहीं कटना चाहिए, क्योंकि काटने टाइम में क्या होता है कि कुछ कुछ पत्ती यहाँ पे कट जाता है, तो यहाँ से थोड़ा सा स्पेस छोड़ करके ही आपको काटना है।
अब हम इसमें फोल्ड भी कर सकते हैं। एक तो फोल्ड करने का तरीका, इससे पहले video एक बनाए थे, उसका video का डिस्क्रिप्शन में हम उसका लिंक हम डाल देंगे, तो वहाँ से आप देख सकते हैं कि कैसे हम उसको फोल्ड कर किए थे। बट उस टाइप का हम फोल्ड इसमें नहीं करेंगे, हम सिंपल वे में हाथ से ही क्या करते हैं, इस प्रकार से ऐसे करके हम हल्का सा फोल्ड कर देते हैं। पेपर है, हम जिसको जैसे मोड़ेंगे वैसे क्या होगा कि ये मुड़ जाएगा, है ना। तो हल्का सा देख रहे हैं कि इसमें फोल्ड आ चुका है। अब हम धीरे धीरे क्या करेंगे, इसको हम खोलेंगे। तो खोलने के लिए आ, मतलब कि खोलना नहीं है, बट इधर से हम हल्का सा पुश करेंगे तो यहाँ से मिडिल पार्ट यहाँ से निकलेगा और धीरे धीरे इसको निकालेंगे ऐसे करके, है ना। जैसे हम निकालेंगे ऊपर की तरफ तो क्या होगा कि इस प्रकार से आपको दिखेगा। ये जो नीचे हमारा ग्रीन कलर का पेज है ये आपका पत्ती का काम करेगा। ये ऊपर जो हमारा दिख रहा है पिंक कलर का पेपर, ये हमारा Flower का काम करेगा। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हल्का सा धीरे धीरे ढीला करेंगे ऐसे, ठीक है, ऐसे करके हल्का सा ढीला कर दिया और उसके बाद ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेंगे और हल्का सा क्या करेंगे, इसको नचाते हुए चलना है, है ना। इसका ध्यान आपको देना है, थोड़ा थोड़ा ऐसे करके नचाते चलेंगे। देखना है कि चारों तरफ ये घूम जाए, है ना। तो देख रहे हैं कि ये लगभग चारों तरफ ये घूम चुका है ना, यहाँ से यहाँ तक। अब हम क्या करेंगे, एक बार हम ऐसे करके पुश कर देंगे तो अभी आपको देख रहा होगा कि ये कली के जैसा है, है ना। तो एक बार और हम यहाँ से खींचते हैं, अभी पूरा यहाँ से इधर पे अभी नहीं हुआ है, इसको थोड़ा सा अच्छे से करना होता है, जितना आप अच्छे से आप करेंगे उतना अच्छा ये होगा। फिर हम एक बार और हम ऐसे करके खोलते हैं और up and down up and down ऐसे करके करते हैं ताकि ये चारों तरफ से ये घूम जाए, है ना। फिर हम इसको जैसे था वैसे हम इसको ऐसे करके रख देते हैं। तो अभी क्या है कि हमारा ये कली के जैसा ये बन गया है। अब धीरे धीरे हम एक एक पत्ती को हम क्या करेंगे, यहाँ से फैलाना चालू कर देंगे। तो ये आप देख रहे हैं कि फाइनली यह क्राफ्ट हमारा बन के भी रेडी हो चुका है। अभी तक हम इस क्राफ्ट में फेविकॉल का यूज नहीं किए हैं। आप चाहेंगे तो यहाँ पे कर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा। ऐसे करके आप पकड़े हुए रहेंगे और किसी को देंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा ये क्राफ्ट। तो हम इसको फिक्स ही कर देते हैं फाइनली फेविकॉल से। तो फाइनली इसको हम फिक्स कर दिए हैं फेविकॉल से। ये आप देख रहे हैं कि नीचे का जो हम ग्रीन कलर का पेपर यूज किए थे ये पत्ती का काम कर रहा है, ऊपर Flower का काम कर रहा है और ये काफ़ी खूबसूरत भी लग रहा है, पकड़ने के लिए एक डंटी भी हो गया है, है ना। तो काफ़ी अच्छा क्राफ्ट है ये। तो हमें उम्मीद है कि आप इस पूरे video को देख करके बहुत कुछ सीखे होंगे और बनाने का भी प्रयास करेंगे। फिर मिलेंगे ऐसे ही कुछ नए क्राफ्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।